Manu Bhaker ने पेरिस ओलंपिक में भारत को पहला मेडल दिला दिया। भारत की स्टार शूटर Manu Bhaker ने यह मेडल दस मीटर एयर पिस्टल इवेंट में जीता। इसके साथ ही मनु ओलंपिक मेडल जीतने वाली भारत की पहली महिला शूटर बन गई हैं। आपको बता दें कि टोक्यो ओलंपिक में मनु की पिस्टल खराब हो गई थी, बीस मिनट तक वे निशाना ही नहीं लगा पाई। पिस्टल ठीक हुई तब भी मनु के, के सिर्फ चौदह शॉट ही लगा पाई और फाइनल रेस से बाहर हो गई। टोक्यो ओलंपिक के बाद उन्होंने शानदार वापसी की। मनु निराश बहुत थी, लेकिन उन्होंने वापसी करते हुए पेरिस ओलंपिक्स में भारत को मेडल दिला दिया और इसके साथ ही पहली महिला शूटर भी बन गई जिन्होंने ओलंपिक में मेडल जीता है। इस इवेंट में कोरिया की ओ ये जिन ने गोल्ड जीता, उन्होंने दो सौ तैंतालीस दशमलव दो पॉइंट के स्कोर के साथ ओलंपिक रिकॉर्ड बनाया। कोरिया की ही किम येजी ने सिल्वर मेडल अपने नाम किया, उन्होंने दो सौ इकतालीस दशमलव तीन पॉइंट बनाए। वहीं Manu Bhaker की बात करें तो Manu Bhaker ने दो सौ इक्कीस दशमलव सात के स्कोर के साथ ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम कर लिया। वहीं आपको बता दें Manu Bhaker केवल पॉइंट वन के स्कोर से चूक गई, वरना Manu Bhaker सिल्वर पर अपना दावा ठोक सकती थी, लेकिन कोई बात नहीं, ऐसा होता रहता है। Manu Bhaker दो सौ इक्कीस दशमलव सात पॉइंट का स्कोर करके ब्रॉन्ज मेडल पाकर के खुश हैं। मेडल जीतने के बाद उन्होंने कहा कि मैं गीता बहुत कर पढ़ती हूं, इससे फोकस करने में मदद मिलती है। आज के मैच में मैंने आखिर तक टारगेट पर फोकस किया, मैं खुश हूं। भारत इससे ज्यादा डिजर्व करता था, उम्मीद है बाकी इवेंट्स में भारत और मेडल जीतेगा। आपको बता दें Manu Bhaker के ब्रॉन्ज मेडल जीतने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी उन्हें बधाई दी है। उसके साथ ही साथ सोशल मीडिया पर उन्हें तमाम बड़े बड़े लोगों से भी बधाई मिल रही है। तो भारत का पेरिस ओलंपिक में खाता खुल चुका है और भारत का पहला मेडल शूटिंग में आया है और वो भी एक महिला लेकर के आई है, ये भी अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि है। वैसे आपको बता दें बीते तीन ओलंपिक से लगातार भारत के लिए पहला मेडल एक महिला लेकर के आ रही, चाहे वो रियो में साक्षी मलिक हो या फिर टोक्यो में आपकी मीराबाई चानू हो या फिर यहाँ पर पेरिस ओलंपिक में जो है वो Manu Bhaker हो। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। उसके साथ साथ ओलंपिक्स और अन्य खेल से जुड़ी तमाम अपडेट्स के लिए Khel Nama को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।